दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक ऐसी क्रीम के बारे में जो आपके चेहरे से पिगमेंटेशन, झाइयाँ, कील, मुहासे या आपका चेहरा किसी भी कारणवश काला पड़ गया है, आपका जो कलर है वह डार्क हो गया है, दोस्तों इस तरह की कंडीशन को बिल्कुल ठीक करता है और बहुत ज़्यादा आपके चेहरे को लाइटनिंग प्रदान करता है। दोस्तों इस तरह की क्रीम के बारे में आज हम आपको बताएंगे। दोस्तों वैसे तो जैसे मैं क्रीम का नाम बताऊंगा, वैसे तो सभी लोग जानते हैं कि यह क्रीम इस तरह यूज़ की जाती है, मतलब इस तरह की डिजीज़ में यूज़ की जाती है, लेकिन इसमें एक बात कोई नहीं जानता है कि इस क्रीम को कैसे यूज़ करना चाहिए। यूज़ करने का तरीका किसी को नहीं मालूम होता है। बहुत ज़्यादा जो इसको यूज़ करते हैं वह गलत तरीके से यूज़ करते हैं। दोस्तों जो इसका सही तरीका है वो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा, जिससे आपके चेहरे पर जो पिगमेंटेशन, झाइयाँ वगैरह हैं, इस तरह की कंडीशन और भी इसके जो यूज़ हैं और भी ज़्यादा यूज़ हैं, इसके बारे में आज हम आपको कंप्लीट यूज़ भी बताएंगे, साइड इफ़ेक्ट भी बताएंगे और सबसे मेन पॉइंट बताएंगे इसको कैसे यूज़ की जाती है, जिससे आपके चेहरा भी ठीक हो जाए और आपको कोई साइड इफ़ेक्ट भी देखने को ना मिले। इसलिए दोस्तों वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। यदि आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस तरह की नॉलेज हम देते रहते हैं, इसलिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। उस क्रीम का नाम है दोस्तों tonner xl cream, जो कि बहुत ही अच्छी पैकिंग में यह क्रीम आती है। और दोस्तों यह जो क्रीम होती है लगभग थर्टी ग्राम की स्ट्रेंथ में आती है और यह आपको एक सौ पचहत्तर रुपये की एमआरपी में किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से बड़ी आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों इसके यह जो क्रीम होती है इसको क्योरवेल फार्मा द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है और इस क्रीम को आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से ख़रीद सकते हैं। बहुत ही अच्छी क्रीम है दोस्तों। इसमें यदि हम साल्ट के बारे में बात करें, इसमें मोमिटासोन, हाइड्रोक्विनोन, ट्रेटिनोन, फ्लोरेट, दोस्तों इस तरह का जो साल्ट होता है इसके अंदर डाले गए हैं। दोस्तों यह क्रीम बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव क्रीम होती है। वैसे तो इस क्रीम जो साल्ट होते हैं बहुत सारी medicine इस अवेलेबल हैं, बहुत सारी क्रीम इसमें अवेलेबल हैं, लेकिन दोस्तों इसके मेन यूज़ के बारे में हम आपको बताएंगे इसको कैसे यूज़ करना होता है। दोस्तों बहुत सारे लोगों को यह नहीं पता है, जैसे कि हमने अभी बताया, तो आज हम इस वीडियो में इसके कैसे यूज़ करनी है, किस तरीके से यूज़ करनी है, वह आपको बताने वाले हैं। जान लेते हैं हम इसके यूज़ के बारे में। दोस्तों कहाँ आप इसको यूज़ कर सकते हैं, किस तरह की कंडीशन में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद में हम आपको बताएंगे इस क्रीम को कैसे यूज़ करना है और जो मेन पॉइंट है हमारा। दोस्तों यदि हम इसके यूज़ के बारे में बात करें तो इस क्रीम को आप यदि आपके चेहरे पर झाइयाँ हैं तो आप इसको उपयोग कर सकते हैं। यदि आपके चेहरे पर पिगमेंटेशन है, हायर पिगमेंटेशन है, मेलाज्मा है, यह सब एक ही कैटेगरी की होती है सर।
जो ये मेलाज्मा, झाइयाँ वगैरह होती है, सब एक ही तरह की एक ही तरह की डिजीज़ होती हैं। दोस्तों यदि आपके चेहरे पर ब्लैक हेड्स हैं, इस तरह की कंडीशन को ठीक कर सकती है यह क्रीम। वाइट हेड्स हो जाते हैं बहुत ज़्यादा इस तरह की कंडीशन को भी। और सबसे मेन पॉइंट दोस्तों, चेहरे को निखारने के लिए आप इस क्रीम का उपयोग कर सकते हैं। जो यदि किसी भी कारणवश आपका चेहरा काला पड़ गया है, आपका जो चेहरे का कलर है दोस्तों डल हो गया है, तो उसको निखार कर एक सुंदर साफ त्वचा आपको प्रदान कर दी है। इसी के साथ में इस क्रीम का उपयोग आप चेहरे को निखारने के साथ साथ जो बेजान त्वचा होती है, चेहरे की जो बेजान त्वचा हो जाती है, तो दोस्तों जब हमारी स्किन के अंदर मेलाटोनिन की मात्रा बढ़ जाती है, कालापन हटाने के लिए चेहरे को काला, जो चेहरे का कालापन हो जाता है उसको साफ करने के लिए आप इस क्रीम का उपयोग कर सकते हैं। और दाग धब्बों को ख़त्म करने के लिए भी आप इस क्रीम का उपयोग कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी क्रीम है, बहुत ही अच्छा इसका रेस्पॉन्स आता है। और इसी के साथ में जो बेजान त्वचा हो जाती है आपकी स्किन की, बहुत ज़्यादा रूखी रूखी त्वचा हो जाती है, बहुत ज़्यादा बेकार सा फेस हो जाता है दोस्तों, इस तरह की कंडीशन को ठीक करने के लिए भी इस क्रीम का उपयोग किया जाता है। क्योंकि इसमें जो साल्ट अवेलेबल हैं उसमें कुछ ए, कोई से साल्ट में ऐसी प्रॉपर्टी है दोस्तों, वैसे बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी यदि हम उसके बारे में भी बात करें, बहुत ज़्यादा डीप हमें बताना पड़ेगा, लेकिन हम आपको ऊपर से बताते हैं। जो इस तरह के साल्ट होते हैं, इसमें एक साल्ट ऐसी प्रॉपर्टी रखता है जो आपकी मेलेनिन होती है जो आपकी स्किन के अंदर, उसके प्रोडक्शन को कम कर देता है। दोस्तों जब इसका प्रोडक्शन कम हो जाता है तो आपकी स्किन का जो कलर है वह लाइट होना स्टार्ट हो जाता है। यह दोस्तों इसके यूज़ थे जो आप इस क्रीम को यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आ, किसी भी medicines को लेने, यह एक मेरी पर्सनल सलाह है दोस्तों, यदि आप किसी भी medicines को लेते हैं या किसी भी क्रीम वगैरह का उपयोग करना चाहते हैं तो एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों किसी भी medicines का यूज़ या medicines को लेने से पहले डॉक्टर आपसे बहुत सारी बातों का बातों को पूछते हैं, वजन के आधार पे, आयु, प्रॉब्लम, दोस्तों और कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, बहुत सारे कंडीशन को पूछने के बाद वह डोज बताते हैं कि आपको ये medicine इस तरह लेनी है, इस तरह लेनी है। तो दोस्तों अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। हमारा वीडियो का बनाने का पर्पज़ सिर्फ आपको जानकारी देना है। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो हमारा कमेंट, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके मेन पॉइंट के बारे में, how to apply, इस क्रीम को कैसे अप्लाई किया जाता है, किस तरीके से इसको यूज़ करना होता है। दोस्तों यदि हम इसके बारे में बात करें तो आपको सबसे पहले रात के समय सोने से पहले अपना फेस अच्छे से वॉश करना है और यह क्रीम ओनली नाइट में यूज़ की जाती है, दिन में आपको यह क्रीम यूज़ नहीं करनी चाहिए, ओनली नाइट में यूज़ करनी चाहिए। फेस धोने के बाद में आप किसी सूती कपड़े से अपना फेस वॉश सुखा सकते हैं। सुखाने के बाद हल्के हाथ से आप इस क्रीम को अफेक्टेड पार्ट पर लगाइए। दोस्तों जो आपकी स्किन ख़राब हो रही है, मेलाज्मा पिगमेंटेशन वगैरह है, दाग धब्बे हैं, वहाँ पर आप इस क्रीम को उपयोग कीजिए। पूरी रात आपको यह ऐसे ही छोड़नी है। सुबह के समय उठते ही सूरज के संपर्क में आने से पहले इस क्रीम को धो देना है, यानी कि अपने फेस को वॉश कर लेना है। दोस्तों इसी के साथ में यदि आपका कार्य धूप में जाने का है, बाहर आप निकलते हैं, तो आपको किसी भी अच्छे से सन प्रोटेक्शन लोशन या क्रीम का उपयोग करना चाहिए जिसमें एस पी एफ 50 से ऊपर हो। दोस्तों यदि आप ऑनलाइन ख़रीदना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप इसको ख़रीद सकते हैं। दोस्तों यदि आप दिन में दो से तीन बार इसको यूज़ करते हैं जो सन प्रोटेक्शन लोशन होता है, तो दोस्तों आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आपकी जो प्रॉब्लम है वह बहुत ही ज़्यादा जल्दी ठीक हो जाएगी। अब जान लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों इसके क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को आपको मिल सकते हैं। दोस्तों यदि आप इस क्रीम को उपयोग करते हैं और आप सन प्रोटेक्शन लोशन का यूज़ नहीं करते हैं और धूप में जाते हैं, या आप इस क्रीम को दिन में यूज़ करते हैं, तो आपका चेहरा लाल हो सकता है, बहुत ज़्यादा चेहरे पर लाल लाल रैचेस हो सकते हैं। दोस्तों स्किन बहुत ज़्यादा पतली हो सकती है, जो बहुत ज़्यादा लाल हो सकती है, और इसी के साथ में आपके चेहरे पर हेयर आने के चांस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसलिए दोस्तों इस क्रीम को उपयोग ऐसे ही करना चाहिए जैसे कि हमने वीडियो में बताया। तो दोस्तों इस क्रीम को सिर्फ आपको जब तक प्रॉब्लम ठीक हो तब तक यूज़ करनी चाहिए, ज़्यादा ओवर इस क्रीम को यूज़ नहीं करना चाहिए, नहीं तो इस तरह के साइड इफ़ेक्ट या इस तरह की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। दोस्तों ये थी कुछ जानकारी tonner xl cream के बारे में। दोस्तों यदि आप कोजिविट अल्ट्रा एक क्रीम होती है दोस्तों, यदि आप उसके बारे में जानना चाहते हैं तो दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप देख सकते हैं। यदि इस टॉपिक से रिलेटेड टोनल एक्सेल से xl cream से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। चलिए मिलते हैं किसी एक ऐसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, and thank you very much. Please मैं रिक्वेस्ट करूंगा, कीप योर सपोर्ट.